तो देखिए आज का हमारा वीडियो क्या है, past indefinite tense. तो past indefinite tense में देखिए स्टूडेंट्स, past indefinite tense की पहचान क्या है। इस काल में वाक्य के अंत में ता था, ते थे, ती थी और आ ए ई का प्रयोग होता है। कैसे? जैसे मैं कहता हूं मैं school जाता था, वे school जाते थे, वह school जाती थी, कोए उड़ गए, देखिए ए, वह चली गई ई, वह कल school में आया, तो देखिए आ। तो इस तरह से इस काल में वाक्य के अंत में ता था, ते थे, ती थी और आ ए ई का प्रयोग अवश्य रूप से होता है। यह आपको अच्छी तरह से याद रखना है स्टूडेंट्स। अगला हमारा देखिए, अगला पॉइंट क्या है, we always use helping verb. Helping verb होती है सहायक क्रिया। स्टूडेंट्स मैं हिंदी और इंग्लिश दोनों में ही आपको करवा रहा हूं ताकि जो हिंदी वाले बच्चे हैं उनको दिक्कत ना हो। We always use helping verb did in this tense. इस टेंस में हम हमेशा डिड का प्रयोग करते हैं, जो हेल्पिंग वर्ब सहायक क्रिया होती है। इस काल में हमेशा सहायक क्रिया डिड का ही प्रयोग होता है। जो सहायक क्रिया होती है वो डिड होती है, क्योंकि ये हिंदी और इंग्लिश में दोनों के लिए बनाया गया है। तो देखिए आगे देखिए अगला पॉइंट है नोट। ध्यान से देखने वाली बात है students, in this tense if the sentence is in simple और असर्टिव, यानी सेंटेंस सिंपल है या असर्टिव है। जैसे हम कहते हैं असर्टिव क्या होता है, हम कहते हैं दो और दो चार होते हैं तो वो होते हैं। अगर हम कहते हैं भारत उन्नीस सौ सैंतालीस में आजाद हुआ था तो हुआ था। ये असर्टिव सेंटेंसेज होते हैं। और सिंपल साधारण, जैसे हम कहते हैं उसने खाना खाया तो सिंपल है। इसमें अगर कोई ना, नहीं, क्या इत्यादि अगर हो तो वो सिंपल नहीं रहता। क्या अगर है हो तो इंटरोगेटिव आपको पता है, और नहीं अगर है तो नेगेटिव हो, हो जाता है। तो सिंपल केवल साधारण और असर्टिव सेंटेंसेज में then we use only second form. Second form का प्रयोग करते हैं जब वाक्य साधारण होता है, सिंपल होता है, असर्टिव होता है। हिंदी में लिया हुआ है, साधारण वाक्यों में हमेशा वर्ब की सेकंड फॉर्म का प्रयोग होता है। जैसे हम कहते हैं कि हम खेलते थे, we played, हम क्रिकेट खेलते थे, we played cricket. तो देखिए प्लेड सेकंड फॉर्म है स्टूडेंट्स। आगे पॉइंट पे चलते हैं। देखिए नेक्स्ट पॉइंट है, if the sentence is in negative sense then we use did plus not plus first form of verb. अगर सेंटेंस नेगेटिव है तो हम, अगर सेंटेंस नेगेटिव है तो हम did not का प्रयोग करते हैं। ये देखिए दोनों को जोड़कर did not बन गया, क्योंकि इस काल में सहायक क्रिया डिड का प्रयोग होता है तो हम नहीं वाले वाक्य में नेगेटिव सेंटेंस में did not कर देते हैं। लेकिन आपको याद रखना है कि इस वाक्य में जहां पर डिड का प्रयोग हो वहां पर हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आएगी।
और जहां पर डिड ना हो यानी सिंपल सेंटेंस है, असर्टिव हो, वहां पर हम वर्ब की सेकंड फॉर्म का ही प्रयोग करेंगे। देखिए हिंदी में भी दिया गया है, यदि वाक्य नकारात्मक हो हम वाक्य में कर्ता के तुरंत बाद यानी डिड नॉट और फर्स्ट फॉर्म का प्रयोग वहां पर करते हैं। देखिए स्टूडेंट्स अगला पॉइंट क्या है, अगले पॉइंट को ध्यान से देखिए। इन इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस, इंटेरोगेटिव क्या, क्या मैं कल school नहीं गया, देखिए क्या मैं सक, कल school गया, इस टाइप से क्या आगे लग जाता है तो वहां इंटेरोगेटिव हो जाता है। तो उसमें क्या करते हैं, हम डिड को आगे लग रख देंगे और फिर इन स्टार्टिंग में देखिए डिड को रख देंगे इस वाक्य की स्टार्टिंग में और फिर सब्जेक्ट को ले आएंगे, डिड आई, फिर first form of verb, did I go to school yesterday. तो देखिए इस टाइप से, यानी कल क्या मैं school गया, तो क्या कल मैं school गया, तो इस टाइप से। तो अगला देखिए इसी में हिंदी में समझाया गया है, यदि वाक्य प्रश्नवाचक हो, प्रश्न किया गया हो क्या, तो उस वाक्य में वाक्य के आरंभ में ही did plus subject plus first form of verb का प्रयोग करते हैं। स्टूडेंट्स आपको ये बातें ध्यान में रखनी है, बहुत इंपॉर्टेंट बात है। अगला देखिए, अगला पॉइंट क्या है स्टूडेंट्स, नोट, नोट दिया गया special, only in this tense we use two kind of verb. कहता है ये केवल एकमात्र ऐसा टेंस है जिसमें हम वर्ब की दो फॉर्म इस्तेमाल करते हैं। यानी मैं, मैंने अभी आपको बताया था असर्टिव और सिंपल सेंटेंसेज में हम वर्ब की सेकंड फॉर्म का प्रयोग करते हैं, और अगर वाक्य नेगेटिव है और इंटेरोगेटिव है तो उनमें हम डिड के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का प्रयोग करते हैं। जैसा कि यहां दिया गया है, इस केवल इसी काल में दो तरह की क्रियाओं का प्रयोग होता है, अन्य किसी में भी नहीं। तो ये बात भी बहुत इंपॉर्टेंट है जो आपको अच्छी तरह से याद रखनी है। देखिए स्टूडेंट्स आगे नोट, फिर नोट दिया गया है यस्टरडे। अगर आपको किसी भी काल में यस्टरडे मिले, देखिए जब हम फिल इन द ब्लैंक्स भरते हैं तो हमें बड़ी दिक्कत होती है, पता चलता है ये पास्ट है या पास्ट परफेक्ट है या पास्ट कोई दूसरा है, यहां हम कंफ्यूज हो जाते हैं। आप हमेशा ये याद रखें, जहां आपको यस्टरडे दिखाई दे जाए तो उसमें हमेशा past indefinite tense होता है। देखिए yesterday morning, yesterday, last evening, ago, last night, इसके एग्जाम्पल समेत मैं आपको समझाऊंगा। देखिए आगे एग्जाम्पल भी आएंगे। Last night, habitual action in the past, यानी पास्ट में कोई हैबिचुअल एक्शन हुआ हो, an action going on in the past time, और पास्ट टाइम में कोई एक्शन गोइंग ऑन रहा हो, these all situation associated with pastindefinitetense. ये सारी की सारी जो क्रियाएं जहां पर आपको दिखाई दें, ये सारे के सारे प्रयोग जहां पर आपको दिखाई दें, समझो वो pastindefinite tense है। उपरोक्त सभी क्रियाएं pastindefinite tense की पहचान है। ये आपको अच्छी तरह से याद रखना है, बार बार आपके सामने ये आएगा।
आगे देखिए, आगे मैंने एक एग्जाम्पल आपके लिए लिया है। कैसे देखिए, ये सिंपल सेंटेंस है, I played cricket, मैं क्रिकेट खेलता था। देखिए मैं क्रिकेट खेलता था, मैं क्रिकेट नहीं खेलता था, I did not play. देखिए जब did not आ गया तो प्ले यानी फर्स्ट फॉर्म लगी, और जब सिंपल सेंटेंस है तो प्लेड सेकंड फॉर्म लगी। देखिए एक ही काल में दो तरह की क्रिया, क्रियाओं का प्रयोग केवल past indefinite tense में होता है। तीसरा देखिए, डिड कहता है इंटेरोगेटिव, क्या मैंने क्रिकेट खेला, क्या मैंने क्रिकेट खेला, क्या मैं क्रिकेट खेलता था। तो देखिए did I play cricket, तो डिड आगे आ गया, जब क्या, जब क्या वाला वाक्य है तो डिड आगे आ गया, उसके तुरंत बाद सब्जेक्ट जैसा कि मैंने पहले बताया था, फिर फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब और फिर क्रिकेट हम प्रयोग करेंगे। क्या मैंने क्रिकेट नहीं खेला, क्या मैं क्रिकेट नहीं खेलता था। तो देखिए इस तरह से did I not play cricket, यहां नॉट और डिड जब यानी इंटेरोगेटिव और नेगेटिव यानी दोनों तरह का वाक्य हो, नेगेटिव प्लस इंटेरोगेटिव हो, तो डिड के बाद तुरंत बाद, जैसे पहले वाले में सब्जेक्ट लेके आए उसी तरह से सब्जेक्ट के तुरंत बाद नोट का प्रयोग और फिर प्ले क्रिकेट, इस तरह से हम वाक्य को करेंगे। देखिए आगे स्टूडेंट्स ध्यान से, अगला एग्जाम्पल दिया है मैंने, एग्जाम्पल से देखिए ध्यान से। आई सा हिम यस्टरडे, मैंने उसको कल देखा। देखिए यस्टरडे लग गया तो यहां सा ही लगेगा, ये फिल इन द ब्लैंक्स के रूप में आ जाता है, आई ब्लैंक हिम यस्टरडे। तो यस्टरडे को देखो तो यहां सीधी सी बात है, असर्टिव सेंटेंस, सिंपल सेंटेंस है और सिंपल सेंटेंस में सेकंड फॉर्म का प्रयोग होता है। तो आई सा हिम यस्टरडे, यस्टरडे को देखते ही हमें समझ में आ जाना चाहिए। A thief broke into my house last night, ये देखिए लास्ट नाइट, जहां यस्टरडे हो लास्ट नाइट हो तो समझो वहां पर सेकंड फॉर्म ऑफ वर्ब लगेगी, यानी वो पास्ट टेंस है। अगर नेगेटिव हो तो फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब लगेगी, ये आपको ध्यान रखना है। आगे देखिए, I met him five year ago, देखिए एगो दिया हुआ है और एगो दिया हुआ है तो past indefinite tense है, इसलिए मेट यानी यहां पर देखिए सेकंड फॉर्म लगी है। अगर यहां डिड होता तो ये मेट का मीट हो जाता, यानी फर्स्ट फॉर्म हो जाती। अगले एग्जाम्पल को देखिए स्टूडेंट्स, अगला है he worked in the school for five hour a day. कहता है उसने school में पांच घंटों तक लगातार काम किया, पांच घंटों तक काम किया। He worked in the school for five hour a day. उसने एक दिन में, उसने एक दिन में पांच घंटे लगातार school में काम किया, किया, देखिए आ ए ई किया, और ये लगातार काम करने की बात है तो ये habitual action in the past है, पास्ट में कोई किया गया, पहले की गई एक्शन, की गई क्रिया। इसी तरह देखिए the boys made a mistake, बच्चों ने गलतियां की, तो ये देखिए की ई आ ए ई, देखिए बच्चों ने गलतियां की, तो बच्चों ने गलतियां की, ये क्या है, action going on in the past. जैसा कि मैंने पहले बताया था कि जब एक्शन गोइंग ऑन हो पास्ट में तो हम इस तरह से past indefinite tense का ही उसमें प्रयोग करेंगे। स्टूडेंट्स हम अब एग्जाम्पल लेते हैं। एग्जाम्पल में देखिए मैं हिंदी में एग्जाम्पल ले रहा हूं, हम समय पर स्टेशन पहुंचे, हम समय पर स्टेशन पहुंचे, तो देखिए we reached the station in time. देखिए we reached the station in time, हम समय पर स्टेशन पहुंचे। क्या बोलेंगे? We reached the station in time. ये देखिए we reach the station in time. इसी तरह से नेक्स्ट में आइए स्टूडेंट्स, हम समय पर स्टेशन नहीं पहुंचे, तो देखिए क्या बोलेंगे? हम समय पर स्टेशन नहीं पहुंचे, we did not reach the station in time. यानी अब डिड नॉट लग गया, वी डिड नॉट यानी नेगेटिव हो गया, तो we did not reach the station in time. अब कहता क्या हम समय पर स्टेशन पहुंचे? देखिए ध्यान से, क्या हम समय पर स्टेशन पहुंचे, क्या बोलेंगे? क्या हम समय पर स्टेशन पहुंचे? तो देखिए डिड आगे आ जाएगा, यहां पर डिड आगे आ जाएगा। देखिए डिड, क्या हम समय पर, तो डिड वी रीच, देखिए क्या हम समय पर स्टेशन पहुंचे, did we reach the station in time. आप समझ सकते हैं, देखिए did we reach the station in time. उसके बाद में आता है क्या हम स्टेशन पर समय, क्या हम समय पर स्टेशन नहीं पहुंचे, तो आप देखिए डिड भी आ जाएगा, नोट भी आ जाएगा। क्यों? क्यों? क्योंकि यहां इंटेरोगेटिव प्लस नेगेटिव दोनों है, तो डिड वी नॉट, अब यह आ जाएगा डिड वी नॉट, यहां पर हम डिड वी नॉट का प्रयोग करेंगे, did we not reach the station in time, did we not reach the station in time. देखिए did we not reach the station in time आपके सामने है। इस तरह से हम एक सेंटेंस के चार सेंटेंस बनाकर कर, कर रहे हैं। देखिए उसके बाद में अगला हमारा वाक्य क्या है, मुझे कल ही तुम्हारा पत्र मिला। देखिए कहता है मुझे कल ही तुम्हारा पत्र मिला। आई रिसीव्ड योर, रिसीव्ड देखिए सेकंड फॉर्म, क्योंकि ये सिंपल सेंटेंस है। मुझे कल ही तुम्हारा पत्र मिला, I received your letter only yesterday. देखिए I received your letter only yesterday, I received your letter only yesterday, मुझे कल ही तुम्हारा पत्र प्राप्त हुआ। तो देखिए स्टूडेंट्स इस तरह कहता है मोहन ने परीक्षा नहीं दी। ध्यान से देखिए, मोहन ने परीक्षा नहीं दी, मोहन अब क्या लगाएंगे, did not take the examination. तो Mohan did not take the examination. देखिए student, Mohan did not take the examination. इस तरह से हम वाक्यों को सॉल्व कर सकते हैं, इंग्लिश से हिंदी में ट्रांसलेट कर सकते हैं, हिंदी से इंग्लिश में ट्रांसलेट कर सकते हैं। देखिए स्टूडेंट्स अगला सेंटेंस क्या है, हमने उसकी बात ध्यान से नहीं सुनी। तो बनाइए आप देखिए, हमने उसकी बात ध्यान से नहीं सुनी, तो वी नहीं सुनी, did not listen, we did not listen to him carefully, we did not listen to him carefully, we did not listen to him carefully. देखिए we did not listen to him carefully.
We did not listen to him carefully. देखिए उसके बाद में आगे आते हैं, अगला है भारत उन्नीस सौ सैंतालीस में आजाद हुआ था। देखिए भारत उन्नीस सौ सैंतालीस में आजाद हुआ था, बनाइए India got independence in 1947। India got, got क्यों लगाया? क्योंकि देखिए ये सिंपल वाक्य है, साधारण वाक्य है। India got, got second form है, इसलिए हम सेकंड फॉर्म का प्रयोग करेंगे सिंपल सेंटेंस में। India got independence in 1947। आप समझ सकते हैं, देखिए students, India got independence in 1947। इसी तरह से हम वाक्यों की इंग्लिश से हिंदी या हिंदी से इंग्लिश में जो है ट्रांसलेट कर सकते हैं। तो स्टूडेंट्स, आज के लेसन में इतना ही। नेक्स्ट लेसन में future indefinite tense के साथ मैं जल्द ही आपके समक्ष प्रस्तुत होता हूं। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। जल्द ही नेक्स्ट वीडियो में मिलता हूं। धन्यवाद।